Hello friends, welcome to my channel Neha ki cooking. Friends, आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं makhane ki kheer की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है। इसको खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। मखाने खा makhane ki kheer बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो इसको बनाना भी बहुत ज़्यादा सिंपल सा है और ये बहुत ही झटपट पाँच मिनट में बनके तैयार होने वाली ये रेसिपी आपके साथ हम शेयर करेंगे। उसके लिए हमने एक लीटर को आ, मतलब उबाल होने तक इसको पकाना है और कुछ ड्राई फ्रूट जैसे काजू, बादाम, जो है कि गरी, कुछ मखाने मखाने की मात्रा में थोड़ी सी ज़्यादा लेनी है, जैसे चार पाँच अगर काजू है, चार पाँच बादाम है और थोड़े से गरी के टुकड़े ले लेंगे और मखाने को हम एक से दो मुट्ठी ले लेंगे अपने हाथ के हाथ से नाप के। तो मखाने से क्या होता है ना कि जो खीर होती है, अगर उसको हम क्रश करके डालेंगे या पीस के डालेंगे या पाउडर बना के डालेंगे तो उससे जो makhane ki kheer होती है वो थोड़ी सी गाढ़ी होती है और खाने में बहुत ज़्यादा रबड़ी जैसी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो दूध है वो उसमें उबाल आ चुका है। तो हम गैस के फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम पे कर देंगे और इसी समय हम इसमें जो है कि जो हमने काजू बादाम का, का जो पाउडर तैयार किया था उसको हम जब हमारा दूध खौलने लगे तब हम उसको इसमें ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं दूध हमारा अच्छी तरीके से खौल चुका है और पक चुका है। तो हमें इसको पकाना तो और है, लेकिन हमें सब कुछ इसमें जो है कि ऐड करने के बाद तो हमारा जो दूध है इस तरीके से खौल खौलने लगे तो हम इसमें देखिए यहाँ पर आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी कम ही चीनी डाली है क्योंकि मैं यहाँ पर थोड़ा सा कम मीठा पसंद करते हैं मेरे घर में, तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच चीनी डाली है। और जो हमने पाउडर को जो है जो ड्राई फ्रूट के पाउडर बनाए थे उसको इसमें डालेंगे और कम से कम दो से तीन कप इसमें हम मखाने को डालेंगे। तो आप चाहे तो मखाने को घी में भून के डाल सकते हैं, आप चाहे तो ऐसे ही इसको इसमें डाल सकते हैं। तो आपको इसको मीडियम फ्लेम पर इसको तब तक पकाना है जब तक ये जो दूध है वो गाढ़ा नहीं हो जाता। और ये जो मखाना है ये तो बहुत ही आसानी से दूध में आ, मतलब बहुत सॉफ्ट हो जाता है, तो ये गलता तो नहीं है लेकिन ये जो है कि सॉफ्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है और इसकी जो खीर होती है बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी होती है। तो देखिए ये हमारा जो खीर है अपनी क्वांटिटी का जब आधा हो जाए, जब थोड़ा आपको जितना गाढ़ा पसंद है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। मुझे खीर थोड़ी सी गाढ़ी ही पसंद है ये makhane ki kheer, तो इसको हम इसी तरीके से पकाते जाएंगे। और देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है ये कितना थोड़ा सा थिक हो गया है। तो हमें इसको इसी तरीके से पकाना है। और देख सकते हैं यहाँ पर हम एक कटोरी में इसको निकाल लेंगे। ये ठंडा होने पे और गाढ़ी हो जाएगी। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जितना पतला रखेंगे उससे थोड़ी सी गाढ़ी ये ठंडा होने पे हो जाएगी। तो आप इसको सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लग रही थी। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने कटोरी में खीर को निकाल लिया है और आप बड़े बच्चों सबको दे सकते हैं। खीर की कोई भी रेसिपी खाइए इसमें makhane ki kheer की रेसिपी सबसे ज़्यादा टेस्टी।